So guys recently India में टोटल 118 ऐप्स एंड गेम्स को बैन कर दिया है गवर्नमेंट ने और उन सारी ऐप्स में PUBG mobile and PUBG lite शामिल है। सो, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गेमर्स डिसअपॉइंटेड हो गए थे और इस न्यूज़ के बाद Twitter पे टॉप पोजीशंस पे ट्रेंड कर रहे थे PUBG mobile, PUBG, Tencent, Call of Duty. और कॉल ऑफ ड्यूटी इसलिए ट्रेंड कर रहा था बिकॉज लोगों ने अल्टरनेट ऑप्शंस ढूंढना चालू कर दिया था। जो कॉल ऑफ ड्यूटी की सर्च थी वो ऑलमोस्ट डबल हो गई थी, लोग काफ़ी ज़्यादा सर्च कर रहे थे कॉल ऑफ ड्यूटी को और PUBG mobile को तो लोग जैसे भूल ही गए थे, मतलब अब बैन हो चुका है। तो मैं आपको बता दूं कि PUBG mobile ban क्यों हुआ था। तो PUBG mobile कुछ ऐसे डेटा शेयर कर रहा था अपनी ओरिजिन कंट्री मीन्स चाइना से, चाइना के साथ उनकी बेसिकली पार्टनरशिप है टेंसेंट के साथ, तो वहाँ पे वो डेटा लीक कर सकता था। इसीलिए गवर्नमेंट ने हमारी नेशन की सिक्योरिटी के लिए PUBG mobile and PUBG mobile lite को बैन कर दिया था। बट उसी के बाद एक स्ट्रीमर ने एक न्यूज़ शेयर की थी, वो मैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सो बेसिकली आप सभी को पता है कि स्ट्रीमर्स जो होते हैं, स्पेशली PUBG के स्ट्रीमर्स, उनका जो PUBG ऑफिशियल्स के साथ बहुत ही अच्छा कनेक्शन होता है, उनके पास उनके नंबर्स होते हैं, कॉन्टैक्ट्स होते हैं। सो, कुछ भी अगर प्रॉब्लम होती है उनको गेम में या कोई फीडबैक देनी होती है तो वो डायरेक्टली PUBG ऑफिशियल्स को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ऐसा ही एक स्ट्रीमर है, आ, उसका नाम मुझे याद नहीं है बट मैं आपको स्क्रीन पे बता दूंगा उसका नेम। सो उसने एक video डाली थी, पहले तो जब बैन हुआ था तब एक video डाली थी एंड then next एक video डाली थी, उसका नाम था PUBG India में बैन नहीं होने वाला है। अब क्यों नहीं होने वाला है, वो video जब मैंने देखी तो मुझे पता चला कि उस उन Like उस स्ट्रीमर को PUBG ऑफिशियल्स की तरफ से एक मेल आया था या एक मैसेज आया था जिसमें लिखा हुआ था कि PUBG mobile अगर सिक्योरिटी रीजंस की वजह से बैन हो रहा है तो हम अपनी पार्टनरशिप टेंसेंट के साथ कैंसिल कर देंगे और जो भी टेंसेंट का टेन परसेंट स्टैक है हमारी कंपनी में वो सब हम ख़त्म कर देंगे। और by the way stake and share अलग चीज़ होती है, सो उसमें आप कंफ्यूज मत होना। और जो भी पेपर वर्क है उसमें वन वीक एंड टू वीक्स तक टाइम लग सकता है। सो जो भी है, जो PUBG mobile है एंड PUBG mobile lite है वो वन वीक तक बैन रह सकता है India में, बट वन वीक के बाद PUBG mobile India में वापस आ सकता है। एज PUBG mobile ban हुआ है टेंसेंट की वजह से, हमें PUBG mobile as a game उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस प्रॉब्लम इससे है कि PUBG का टेंसेंट के साथ कनेक्शन है जो कि एक चाइनीज़ कंपनी है, इसीलिए गवर्नमेंट ने PUBG को बैन किया है ताकि हमारा डेटा चाइना में ना जाए। तो इसीलिए PUBG की जो ओरिजिन मीन्स ओनर है, बाय the way मैं आपको बता दूं कि PUBG एक कोरियन गेम है, जस्ट उन्होंने टेंसेंट के साथ पार्टनरशिप की थी मोबाइल वर्जन लॉन्च करने के लिए। सो उन्होंने बोला है कि अब हम टेंसेंट के साथ पार्टनरशिप ना करके ई ए, गेमसॉफ्ट जैसी जो और दूसरी कंपनीज है उनके साथ हम पार्टनरशिप करके PUBG mobile को फिर से India में लॉन्च कर सकते हैं। सो, अभी अच्छी न्यूज़ है, काफ़ी अच्छी न्यूज़ है एंड गेमर्स काफ़ी ज़्यादा खुश होने वाले इस न्यूज़ को सुन के। तो हमें जल्दी वन वीक टू वीक के बाद PUBG mobile India में वापस देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे ये video खत्म हो जाती है। और अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस video को लाइक कर देना और शेयर कर देना अपने PUBG फ्रेंड्स के साथ, और साथ ही में कमेंट करके बताओ कि आप कितना खुश हो इसी न्यूज़ को सुनने के बाद, और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल Technalist को, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लाता रहूँगा। जय हिंद, वंदे मातरम।